अयोध्या के महंत का विवादित बयान, झारखंड के दुमका मामले पर क्या कहा, इसको देंगे 11 लाख का इनाम। अक्सर सोशल मीडिया पर कई ऐसे बयान और वीडियो सामने आते रहते हैं जिन्हें देखकर बड़ी हैरानी होती है कि ये लोग ऐसे बयान आखिर कैसे दे देते हैं। कभी कोई नेता बयान दे देता है तो कभी कोई नेता बनने के लिए विवादित बयान दे देता है। अब ताज़ा बयान दिया है एक महंत ने, जो कहा है कि दुमका मामले के आरोपी का मर्डर करने वाले को 11 लाख का इनाम देंगे। चलिए आपको बताते हैं कि आखिर क्या है पूरा मामला। झारखंड के दुमका मामले पर राजनीति अभी भी जारी है, जहां एक ओर दुमका में परिजन से मिलने गए बीजेपी नेताओं पर एयरपोर्ट के मामले पर जबरन एंट्री करने पर एफआईआर दर्ज हुई, तो वहीं इस मामले में अब साधु संतों की भी एंट्री हो गई है, वो भी यूपी के। आपको बड़ी हैरानी होगी इस मामले में जब आप एक साधु का बयान सुनेंगे। इस केस में झारखंड की बेटी को आग के हवाले करने के आरोपी Shahrukh के खिलाफ आक्रोश की आंच अब उत्तर प्रदेश के अयोध्या तक पहुंच गई है। हनुमानगढ़ी के महंत राजू दास ने Shahrukh की हत्या करने वाले के लिए नगद इनाम का ऐलान किया है, वो भी पूरे 11 लाख का। बताया जा रहा है कि अयोध्या के हनुमानगढ़ी के महंत राजू दास ने कहा है कि झारखंड के सामान्य परिवार की बेटी ने मरते मरते कहा था कि जैसे मैं तड़प कर मर रही हूं वैसे ही उसको भी सजा मिले। उन्होंने कहा कि जो भी Shahrukh को पेट्रोल डालकर आग लगाकर मारेगा उसे 11 लाख का इनाम अपनी तरफ से दूंगा। जाहिर है कि झारखंड के दुमका की 12वीं की छात्रा स्कूल के रास्ते में Shahrukh से मिली थी। एक तरफा प्यार में Shahrukh ने उसको प्रपोज किया, लेकिन इनकार करने पर 23 अगस्त की सुबह करीब 4 बजे उसके घर पहुंचकर पेट्रोल डालकर उसे आग लगा दी। मरने से पहले उस बेटी ने अपना दर्द बयां किया था और कहा था कि वे जैसे मर रही है वैसे Shahrukh भी मरे। इस मामले में पूरे झारखंड में तनावपूर्ण हालात हो गए थे। गुस्साए लोगों ने जगह जगह प्रदर्शन किया था, तो वहीं इस मामले में पुलिस ने आरोपी को तभी गिरफ्तार कर लिया था। मुख्य आरोपी Shahrukh और उसके दोस्त नईम उर्फ छोटू के खिलाफ पॉक्सो एक्ट के तहत केस दर्ज किया गया था। ये भी सामने आया था कि झारखंड पुलिस ने लड़की को बालिग माना था, लेकिन बाद में उसे नाबालिग मानकर आरोपियों के खिलाफ दर्ज मामले में पॉक्सो की धाराएं लगाई थी। बता दें, इस मामले में पहले ही झारखंड सरकार कह चुकी है कि आरोपी को जल्द से जल्द सजा मिलेगी और कड़ी से कड़ी सजा मिलेगी, और इस केस को फास्ट ट्रैक कोर्ट में डालने के लिए कहा था। और साथ ही ये भी कहा था कि महिलाओं के खिलाफ हो रहे अपराधों पर बने कानूनों को और मजबूत करने की ज़रूरत है। अभी के लिए फिलहाल इतना ही। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए वनइंडिया हिंदी।